Welcome to Civil Services Study, welcome back. छः फरवरी है आज और लास्ट टेस्ट लगाते हैं आज का UPPCS के लिए। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो question number one, question number one का आंसर करिए। तो निम्नलिखित में से किन सागरीय प्रदेशों में ट्रॉपिकल साइक्लोन की उत्पत्ति होती है? बताइए, किन सागरीय प्रदेशों में उष्णकटिबंधीय चक्रवातों की उत्पत्ति होती है? कैरेबियन सागर, मैक्सिको की खाड़ी, पश्चिमी प्रशांत महासागर का फिलीपाइन एवं चीन सागर। देखिए, जो उष्णकटिबंधीय चक्रवात होते हैं ना, वो होते हैं आठ डिग्री से लेकर कम से कम अड़तालीस पचास तक। अड़तालीस पचास ज़्यादा हो गया, पच्चीस डिग्री तक होते हैं। ठीक है, पच्चीस डिग्री तक। और डिग्री क्या, पच्चीस डिग्री अक्षांश, आठ डिग्री अक्षांश से लेकर पच्चीस डिग्री अक्षांश। यह अपनी पृथ्वी बीस से एक रेखा खींचेंगे जीरो डिग्री, तो इक्वेटर हो गया ना। ये ये लाइन क्या है, भूमध्य रेखा है। ऊपर का उत्तरी गोलार्ध है, नीचे का दक्षिणी गोलार्ध है। यहाँ है साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश यानी कर्क रेखा, यहाँ नीचे है साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश यानी मकर रेखा। भारत कहाँ पर, यहाँ पर साढ़े तेईस डिग्री, यानी साढ़े तेईस डिग्री से भी ऊपर जाके आठ डिग्री कहाँ होगा, यहाँ होगा। ज़ीरो से पाँच डिग्री तक शांत रहता है क्षेत्र, और जो चक्रवात आता है पाँच से थोड़ा ऊपर लेके आठ से यहाँ जो है पच्चीस तक जाएगा। नीचे भी दोनों गोलार्धों बनते हैं। तो अब यहाँ तो बंगाल की खाड़ी भी है, अरब सागर भी है, अगर इसकी जगह ऑप्शन में होता तो वो भी है। तो तीनों इसका आंसर करेक्ट है, वन टू थ्री डी। तो उष्णकटिबंधीय चक्रवातों की उत्पत्ति जो होती है महासागरों के पश्चिमी भाग में होती है। इनकी उत्पत्ति पृथ्वी के दोनों गोलार्ध में होती है, उत्तरी गोलार्ध में भी दक्षिणी गोलार्ध में भी। आठ डिग्री अक्षांश से लेकर पच्चीस डिग्री अक्षांश के बीच होती है और विश्व के निम्नलिखित सागरीय प्रदेशों में ट्रॉपिकल साइक्लोन की उत्पत्ति होती है। और वो कौन कौन है? वो है कैरेबियन सागर तथा मैक्सिको की खाड़ी, प्रशांत महासागर का मैक्सिको देश के पश्चिम का भाग, और पश्चिमी प्रशांत महासागर का फिलीपाइन एवं चीन सागर, उत्तरी महासागर के बंगाल की खाड़ी एवं अरब सागर के क्षेत्र, दक्षिणी हिंद महासागर के मेडागास्कर के पूर्वी सागरीय क्षेत्र, दक्षिणी प्रशांत महासागर का मध्य एवं पश्चिमी भाग। ये सारा का सारा जो है आठ से पच्चीस डिग्री के बीच ही होगा। क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन सा देश कैस्पियन सागर के साथ सीमा नहीं बनाता है? इसका ट्रिक याद रखना, तारीख है, टी ए आर आई के, तारीख। कैस्पियन सागर से सीमा बनाने वाले देशों की ट्रिक, मतलब तुर्कमेनिस्तान, अजरबैजान, रूस, ईरान और कजाकिस्तान। तुर्कमेनिस्तान, अजरबैजान, रूस है। I for Italy तो है नहीं, ठीक है। तो यह है ट्रिक तारीख, तुर्कमेनिस्तान, अजरबैजान, रूस, ईरान और कजाकिस्तान याद रखना। क्वेश्चन नंबर तीन है, निम्नलिखित में से किसी स्थान को सूखा पड़ने के, किसी स्थान पर सूखा पड़ने के क्या कारण हो सकते हैं, बताइए। वर्षा का अभाव है, बिल्कुल सूखा पड़ेगा, जब वर्षा नहीं हो रही तो सूखा पड़ जाएगा। बड़े पैमाने पर वनों की कटाई होगी तो वर्षा ही नहीं होगी इससे तो, ठीक है ना, सिस्टम ही ख़राब हो जाएगा। भूमिगत जल का अत्यधिक उपयोग, ये भी है सूखा पड़ने का कारण। वर्षा जल संचयन ना करना, ये तो सारे के सारे हैं। वर्षा जल संचयन ना करना सूखा पड़ने का कारण है। देखिए पहला है, दूसरा है, तीसरा है और चौथा भी है। तो सूखा पड़ने मतलब कॉजेज ऑफ ड्रॉट, वर्षा का अभाव है और बड़े पैमाने पर वनों की कटाई करना, भूमिगत जल का अत्यधिक उपयोग करना, वल वर्षा जल संचयन न करना, मरुस्थलों को नियंत्रित करने की उचित परियोजना का अभाव और तीव्र जनसंख्या वृद्धि, ये तो है ही है, तथा उपभोक्तावाद भी। हैजा के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा स्टेटमेंट सही है? हैजा यानी कोलेरा बोलते हैं इसको इंग्लिश में, बैक्टीरिया द्वारा फैलता है, बिल्कुल विब्रो कोलेराई नामक बैक्टीरिया से फैलता है। संक्रामक रोग है क्या हैजा? संक्रामक बीमारी है, इससे बड़ी आंत में सूजन आती है। देखिए बड़ी आंत में नहीं आती सूजन, छोटी आंत में आती है। गलत है तीसरा वाला स्टेटमेंट, दो तो कट जाते। तो हैजा के कारण यानी कोलेरा के कारण जो है स्मॉल इंटेस्टाइन, छोटी आंत में सूजन आती है, ना कि बड़ी आंत में। अग्निकांड यानी वाइल्ड फायर के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? इससे पारिस्थितिकी पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है, बिल्कुल पड़ता है। ऑस्ट्रेलिया में हजारों कोआला जल गए। अग्निकांड वृक्षों को जलाती है तथा मौसम को प्रभावित करती है, पढ़ने के साथ ही लग रहा कि करेक्ट होगा। अग्निकांड किसी छोटे अथवा बड़े क्षेत्र को प्रभावित कर सकती है। अग्निकांड की घटनाएं फ्रांस, नॉर्वे, डेनमार्क जैसे देशों में आम है। देखिए ये तो यूरोप वाला पार्ट हो गया, तो यहाँ कहाँ अग्निकांड हो रहा है? ऑस्ट्रेलिया है, ठीक है, इंडोनेशिया है अग्निकांड के लिए। गलत है यहाँ पर चौथा वाला स्टेटमेंट। कितने कटेंगे? चार को लेकर ये हट गया, ये हट गया, पचास परसेंट चला गया, वन टू थ्री इसका आंसर हो जाएगा। तो अग्निकांड को जो है wild fire comma bush fire तथा पहाड़ी आग भी कहते हैं। प्राकृतिक रूप से वनों में लगने वाली आग से पारिस्थितिकी पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है और पारिस्थितिकी तंत्र को भारी हानि होती है। अग्निकांड की घटनाएं ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया, संयुक्त राज्य अमेरिका जैसे देशों में आम है, न कि नॉर्वे, फ्रांस या डेनमार्क में।
क्वेश्चन नंबर छः पर आ जाइए, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। दो स्टेटमेंट है यहाँ पर, बताइए कौन सा करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट है, कोई भी संसाधन जिसका प्राकृतिक ढंग से नवीकरण नहीं होता हो, नवीकरणीय संसाधन कहलाता है। जब नवीकरण हो ही नहीं रहा तो नवीकरणीय संसाधन कैसे कहलाएगा? वो अनवीकरणीय कहलाएगा ना। गलत है पहला स्टेटमेंट। सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, भूतापीय ऊर्जा, पन बिजली, ज्वार भाटा आदि नवीकरणीय संसाधनों के उदाहरण हैं। ये सही है, तो बी हो जाएगा इसका आंसर। गलत पूछा है क्या? तो ए हो जाएगा इसका आंसर। तो देखिए, कोई भी संसाधन जिसका प्राकृतिक ढंग से नवीकरण होता हो वो नवीकरणीय संसाधन कहलाता है। ठीक है, जैसे कि सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, भूतापीय ऊर्जा, पन बिजली, ज्वार भाटा आदि इत्यादि नवीकरणीय संसाधनों के उदाहरण हैं। और जिन संसाधनों का नवीकरण नहीं किया जा सकता वह अनवीकरणीय संसाधन कहलाते हैं। जैसे कि कोयला जल गया तो जल गया, प्राकृतिक गैस जल गई तो जल गई, पेट्रोलियम जल गया तो जल गया, यूरेनियम गया तो गया, केरोसिन तेल जल गया तो जल गया, वापस थोड़ी आता है। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए, निम्नलिखित में से कौन से भूकंप की उत्पत्ति के कारण हो सकते हैं? ज्वालामुखी उद्गार भूकंप की उत्पत्ति का कारण है। प्लेट टेक्टोनिक्स क्रिया ज्वालामुखी की उत्पत्ति भूकंप की उत्पत्ति का कारण है, ये भी है। तो दोनों के दोनों हो गए। तो तो भूकंप की उत्पत्ति के प्रमुख कारण कौन कौन से हैं? ज्वालामुखी उद्गार है, प्लेट टेक्टोनिक्स क्रिया है, भ्रंश एवं परतों का टूटना हो गया, और मानवीकरण तो है ही हर चीज़ में। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए, पृथ्वी के भीतर जिस बिंदु से भूकंप की उत्पत्ति होती है उसे क्या कहते हैं? ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है और इसमें जो है अधिकेंद्र या एपिसेंटर लगाकर इसको गलत मत कर देना। देखिए इसको ऐसे समझिए, यह है एक बिंदु, यहाँ से भूकंप की उत्पत्ति हुई। अब इस बिंदु से कुछ दूरी पर एक और जगह है, ये इसको दूसरा बिंदु कह लो, ठीक है, ये हिला, यानी महसूस कहाँ पर हुआ भूकंप? यहाँ हुआ इस जगह पर। तो ये हो गया अधिकेंद्र यानी एपिसेंटर। तो जहाँ भूकंप सबसे पहले महसूस किया जाता है, ठीक है, उसको बोलते हैं एपिसेंटर। और ये वो बिंदु है जहाँ से उत्पत्ति हुई, तो उत्पत्ति यहाँ से हुई है, हिला नहीं है जगह, हिली जगह यहाँ, यहाँ हिला, ठीक है, यहाँ गिरा, मिट्टी पेड़ वेड़ घर पर गिर गए, तो ये हो गया क्या अधिकेंद्र एपिसेंटर, और ये है वो फोकस बिंदु। अब क्या पूछ रहा है, जिस बिंदु से भूकंप की उत्पत्ति होती है, तो ये फोकस है, इसको याद रखना।
तो देखिए, पृथ्वी के भीतर जिस बिंदु से भूकंप की उत्पत्ति होती है उसको फोकस कहते हैं और धरातल पर फोकस के लंबवत बिंदु को अधिकेंद्र यानी एपिसेंटर कहते हैं। भूकंप की तीव्रता जिस ग्राफ पर मापी जाती है उसको सिस्मोग्राफ कहते हैं और भूकंप की तीव्रता जिस स्केल पर रिकॉर्ड की जाती है उसको रिक्टर स्केल जो है कहते हैं। तो ग्राफ सिस्मोग्राफ है और स्केल कौन सा है? Richter scale. Question number nine पर आ जाइए, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। पहला स्टेटमेंट है, जिन ज्वालामुखियों से लावा, गैस, राख आदि बाहर निकलते हैं उनको एक्टिव वोल्केनो कहते हैं, यानी सक्रिय ज्वालामुखी कहते हैं। बिल्कुल लावा निकल रहा है, गैस निकल रही है, राख निकल रही है, सक्रिय है। वर्तमान समय में विश्व में 600 से अधिक सक्रिय ज्वालामुखी हैं। भारत में अंडमान द्वीप समूह में स्थित बैरन एक मृत ज्वालामुखी है। देखिए, भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी है बैरन, गलत है। 2006 में इसमें प्रस्फुटन हुआ था और तभी यूपीएससी ने पूछ भी लिया था अगले ही साल। अब गलत इसमें ढूंढना तो तीसरा गलत है। तो भारतवर्ष में अंडमान निकोबार, अंडमान द्वीप समूह में स्थित जो बैरन है वो एक एक्टिव वोल्केनो, सक्रिय ज्वालामुखी का उदाहरण है, ना कि मृत ज्वालामुखी का। हाल ही में इसमें जो है अंतिम प्रस्फुटन 2016 में ही हुआ है। उद्गार के आधार पर ज्वालामुखी जो है उनको तीन वर्गों में विभाजित किया जाता है, एक्टिव वोल्केनो, डोरमेंट वोल्केनो और एक्सटिंक्ट वोल्केनो, यानी सक्रिय ज्वालामुखी, प्रसुप्त ज्वालामुखी, शांत या लुप्त ज्वालामुखी। तो बैरन जो है ना अंडमान का, वो एक्टिव वोल्केनो है, सक्रिय है। अब है क्वेश्चन नंबर दस, एक आसान सा प्रश्न और अंतिम प्रश्न, पृथ्वी कैसे घूमती है? पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है, बताइए कैसे घूम रही है पृथ्वी? वेस्ट टू ईस्ट या ईस्ट टू वेस्ट, यूं घूम रही है, मतलब घड़ी की सुइयों की विपरीत दिशा में, मतलब पश्चिम से पूर्व की ओर घूम रही है। घड़ी कैसे घूमती है? घड़ी घूमती है ईस्ट टू वेस्ट और पृथ्वी घूम रही है वेस्ट टू ईस्ट। और जो जियो स्टेशनरी सैटेलाइट जो छत्तीस हज़ार किलोमीटर की ऊंचाई पर यहाँ मान लीजिए अर्थ है, इसके चारों ओर चक्कर लगा रहे हैं उसी चौबीस घंटे में, ये कैसे घूमते हैं? ये भी पृथ्वी की वेस्ट टू ईस्ट ही घूमते हैं, ठीक है, जैसे पृथ्वी घूम रही है सूर्य के चारों ओर, पश्चिम से पूर्व की ओर। तो डी है इसका आंसर। तो सब्सक्राइब कर सकते हो आप Civil Services Study चैनल को रेड कलर का बटन दबाकर। Telegram चैनल से जरूर जुड़ जाना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, इस पूरी की पूरी टेस्ट सीरीज़ का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर कौन से नंबर का है ये एक सौ चौंतीस, इस तक पहुँच सकते हो। धन्यवाद।